Welcome to study I Q. मेरा नाम है Neernidhi Nandeha and I have secured rank one in CGPSC 2019 and आज मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ अपनी cgpsc mains की ओवरऑल स्ट्रैटेजी। अगर आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में फॉलो करना चाहते हैं तो ये है मेरे डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स। सबसे पहले हम समझते हैं कि मेंस सबसे इंपॉर्टेंट क्या है। कोई भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू जब हम किसी चीज़ की इंपॉर्टेंस की बात करते हैं तो आई जज it on the basis of marks allotted and the and on the basis of control that I have in that particular stage of examination. तो cgpsc जो है वो तीन फेजेस में होता है, prelims, mains, इंटरव्यू। ये जो तीन फेजेस है इसमें जो मार्क्स अलॉटेड है ये मैक्सिमम 200 है। इसके बाद इनका जो नेचर होता है, prelims क्वालिफाइंग होता है, मेंस मेरिट में काउंट होता है और इंटरव्यू मेरिट में काउंट होता है। फिर मैं आपसे बात करूं कि इसमें आपका कंट्रोल कितना होता है, तो मेरा ये मानना है कि prelims वाले कट ऑफ में आपका जो कंट्रोल होता है वो कहीं ना कहीं बहुत मिनिमम होता है, क्योंकि ये आप पे डिपेंड नहीं करता है, आपके आजू बाजू वालों को भी डिपेंड, ज़्यादा डिपेंड करता है कि किस प्रकार से कट ऑफ जाने वाला है उस पर्टिकुलर पेपर का। मेंस में मैं बोलूँगा कि मैक्सिमम कंट्रोल होता है आपका इस पर्टिकुलर मोड ऑफ एग्जामिनेशन में, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है। Mains is skill based and prelims at time is luck based. वहीं अगर इंटरव्यू की बात करें तो इसमें कंट्रोल वो बहुत ही सब्जेक्टिव होता है। कई लोग होते हैं जो मोल्ड कर जाते हैं चीज़ों को इंटरव्यू के हिसाब से, एंड कई बार आपका किस्मत ख़राब हो सकती है, तो ऐसा इंटरव्यू पैनल मिल सकता है जो आपसे डिसएग्री कर रहा है, या फिर जिनको आप पसंद नहीं आए, जिनका आपका आंसर पसंद नहीं आया, एटीट्यूड पसंद नहीं आया, ड्रेसिंग पसंद नहीं आई। कोविड नाइन्टीन के दौरान किसी का मास्क गिर गया तो शायद उनको रूम से एग्जिट करने के लिए बोल दिया गया था। तो इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं इसमें आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि क्या होने वाला है। तो इंटरव्यू का जो कंट्रोल होता है काफ़ी सब्जेक्टिव होता है, ये आप पे भी डिपेंड करता है और पैनल के मूड पे भी डिपेंड करता है। और जहाँ तक मैं बोलूँ ये it is a little bit of skill plus luck both. तो इसके हिसाब से मैं देखा हूँ, देखूँ कि क्या है कि किस प्रकार से हमें प्रायोरिटी देना चाहिए पर्टिकुलर स्टेजेस ऑफ एग्जामिनेशन को, तो मुझे रियलाइज होता है कि मेंस के नंबर मैक्सिमम है जो कि मेरिट में काउंट होता है, जिसमें आपका कंट्रोल मैक्सिमम है और जो स्किल बेस्ड है। तो मुझे लगता है कि मेंस आपकी होनी चाहिए priority from day one. Interview की तैयारी ऐसी है कि आप स्पेसिफिकली इंटरव्यू की तैयारी नहीं कर सकते, और तैयारी है भी तो इसका कोई सिलेबस डिफाइंड नहीं होता है। तो इस कारण क्या होता है, इसकी प्रिपरेशन लास्ट में आप थर्टी डेज में ही करते हैं मोर और लेस इंटरव्यू कॉल आने के बाद। तो मुझे नहीं लगता कि इंटरव्यू में इनिशियली बिगनर को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस करना चाहिए, क्योंकि वो जो स्टेज है मे बी डेढ़ दो साल दूर है। तो मैं आपको यही कहूँगा कि आप मेंस पे पूरा फोकस रखिए। जहाँ तक prelims की बात है, मुझे मेरा ये मानना है कि ये आपको बहुत डिप्टी कलेक्टर बनने से रोक तो सकता है, लेकिन prelims का नॉलेज आपको बना नहीं सकता है।
तो Prelims क्वालिफाई करना is a very part of very necessary part of the examination, but at the same time उस पर ओवर स्ट्रेस करके मेंस कॉम्प्रोमाइज़ करने का कोई लॉजिक मुझे तो नहीं दिखता है। इसलिए मेरे से इसलिए मुझे लगता है कि मेंस सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है इस पूरे स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन के स्टेजेस में। उसके बाद मैं बात करना चाहता हूँ कि why every paper counts. Over the years ऐसा मान्यता रही है लोगों की कि पेपर वन लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा अच्छा स्कोर आ सकता है, पेपर टू में बहुत ज़्यादा अनइवननेस होती है। अगर किसी को 95 मिला है, वहीं उसके नियरेस्ट कॉम्पिटिटर को 135 मिल जाता है, 135 मिल जाता है। तो ये जो आ, कैसे कहते हैं कि मैक्सिमा और मिनिमा है जो एसए वाले पेपर में, वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है। वहीं पेपर थ्री ये कन्वेंशनली ऐसा रहा है कि इसमें जो एवरेज मार्क्स आए हैं अच्छे स्टूडेंट्स के 120 के आसपास ही आए हैं। पेपर फोर का जो ट्रेडिशनल मार्क्स रहे हैं 2019 वाला मेंस जो मैंने दिया उसके पहले ज़्यादा नहीं रहे हैं, 100 से लेके 110 से लेके 115 का रेंज देखा गया था। उसी तरीके से पेपर फाइव इकोनॉमिक्स हमेशा से एक वीक लिंक रहा है लोगों की प्रिपरेशन में, एंड यहाँ पे 105 तक का स्कोर अच्छा माना जाता था पहले। ये पोस्ट 2018, ये प्री 2018 का पैटर्न है जो 2018 तक चल रहा था, और 2019 और 2020 में क्या डिफरेंसेस आए हैं वो मैं आपको बताऊंगा। उसी तरीके से पेपर सिक्स में ठीक ठाक नंबर उठ रहे थे, जो अच्छा स्टूडेंट था उसका ऑलमोस्ट 125 के आसपास आ रहा था। एंड जो पेपर सेवन रहा है ये कन्वेंशनली लो स्कोरिंग रहा है, तो 2018 में भी ज़्यादा स्कोर नहीं आए लोगों के, anything above hundred was a good score. ठीक है, अब मैं आपको बता रहा हूँ कि वाई एवरी पेपर काउंट्स। हर पेपर को काउंट करने का सबसे जो मेन चीज़ है जो मुझे रियलाइज़ होती है कि वाई एवरी पेपर काउंट्स, इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि you can never predict कि कौन से पेपर में ज़्यादा नंबर आने वाले हैं। फॉर एग्जांपल 2018 तक हमने जो देखा था वो ये देखा था कि जो पेपर वन है, पेपर वन में जो मैक्सिमम नंबर आ सकते हैं वो आ सकते हैं 155, जहाँ तक मैं रिकॉल कर पा रहा हूँ। 2019 में अगर देखें हम तो किसी बहुत ही रेयर केसेस में 140 प्लस गया है लोगों का, बहुत रेयर केसेस में। और वहीं 2020 में हम लोग देखें मेंस का, तो जहाँ तक मेरी नॉलेज है 167 गया है। तो अगर आप पेपर 2018 के बेसिस में अपना स्ट्रैटेजी बना रहे हैं 2019 के लिए कि लैंग्वेज में तो हमें डेढ़ सौ के ऊपर खींचना है, तो वैसा नहीं हो पाया because nature of paper कुछ अलग आया था। वहीं 2020 की बात करें, अगर आप 2019 के बेसिस में अगर अपनी स्ट्रैटेजी बनाते हैं और सोचते हैं कि 140 145 is more than enough, लेकिन वो पेपर ऐसा सेट हुआ था कि उसमें लोगों ने 167 स्कोर किया है। सो मोर और लेस मेरा ये कहना है कि you never know कौन सा पेपर इजी सेट हो जाए और कहाँ पे आपकी नैया पार हो जाए। पेपर कई बार होता है कि conventionally scoring paper tough set होते हैं और कन्वेंशनली टफ पेपर बहुत स्कोरिंग सेट होते हैं। फॉर एग्जांपल पेपर फाइव की बात करें तो 2018 topper का जहाँ तक मैं रिकॉल कर पा रहा हूँ 99 मार्क्स आए थे, which was minimum in her case, ठीक है। और उनका जो टोटल ओवरऑल स्कोर जो आया था मेंस में, जहाँ तक मैं रिकॉल कर पा रहा हूँ, कुछ 855 के आसपास आया था। तो वही मेरा कहना है कि उनका आया था 99, लेकिन 2018 का पेपर ऐसा सेट हुआ था, उसमें छत्तीसगढ़ से रिलेटेड डेटा 1971 से पूछे थे। अब छत्तीसगढ़ स्टेट का फॉर्मेशन है 2000 में हुआ है, तो 1971 का डेटा अगर आप आठ मार्क दस मार्क में पूछ रहे हैं किसी पर्टिकुलर हेल्थ इंडिकेटर का, तो that is not very much feasible. तो उसका पेपर का नेचर टफ था, इसमें कम मार्क्स उठे। वहीं देखें 2019 में था, I have seen guy scoring 135 in this paper. उसी तरीके से 2020 में भी स्कोर काफ़ी अच्छा गया है। पेपर 700 के रेंज में होता था 2019 में भी लगभग मुझे लगता है कि 100 प्लस वाले स्टूडेंट्स 10 से 15 से ज़्यादा नहीं है। और वहीं 2020 में देखेंगे तो 115 के ऊपर जो रेंज है वो काफ़ी नॉर्मल हो गई है। तो यही कि आप कभी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि कौन सा पेपर कन्वेंशनली जो टफ सेट हुआ है वो ईजी हो जाएगा इस साल, और कौन सा पेपर ईजी है इस साल वो टफ सेट हो जाएगा। आपको जैसा पेपर आ रहा है उसमें स्ट्रेच करना है। फॉर एग्जांपल पेपर फोर जिसमें यूजुअली लोगों के नंबर 115 के आसपास आ रहे थे, मेरे आगे 161, बिकॉज मुझे पर्सनली लगता है कि उस साल का पेपर आपको अलाउ कर रहा था इतना स्ट्रेच करने के लिए। मैथ्स बन गए थे, पार्ट वन बन गया था, पार्ट थ्री ईजी आ गया था, तो वहाँ पे मैंने स्कोर कर लिया। तो the crux of the entire issue is every paper counts. आप किसी भी पेपर को बाहर नहीं कर सकते हैं, इग्नोर नहीं कर सकते हैं। आपको नहीं पता है कौन सा पेपर कैसा सेट होने वाला है। मान लीजिए आपको कोई पेपर बहुत अच्छे से बनता है, उसका पेपर अगर टफ सेट हो गया तो आपके मार्क्स कॉम्प्रोमाइज़ हो गए। और जो पेपर आपको टफ लगता था cgpsc की हिस्ट्री में, वाला पेपर इस साल आपके अटेम्प्ट वाले टाइम में सबसे ईजी सेट हो गया, तो आप इतने कमजोर थे कि ईजी पेपर भी नहीं बना पाए। तो ये जो रिलेटिव ईजी और टफनेस है वो पेपर डिटरमाइन करता है, वो आपका पास्ट ईयर ट्रेंड या आपकी प्रिपरेशन डिटरमाइन नहीं कर सकती है कि आप उसमें 150 प्लस ही जा रहे हैं। That's why every paper counts and आपका ये फर्ज बनता है कि सातों पेपर आप इक्वली साथ लेके चलें। उसके बाद मैं बात करूंगा प्रैक्टिकल चीज़ों में, तो फोर डे ग्राइंड, मेंस के जो चार पेपर होते हैं, जो सात पेपर होते हैं, फिर से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं अपने एक्सपीरियंस के बारे में बात करूंगा। जो फोर डे का जो ग्राइंड होता है, जो चार दिन का मेंस एग्जामिनेशन होता है, वो इतना टफ क्यों होता है एंड इसमें क्या चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो मैं आपको बता दूं कि जिसमें होता है डे वन, day two, day three, similarly day four होता है। इसमें होता है language plus essay, paper three and four, paper five six, और लास्ट डे होता है सिर्फ पेपर सेवन। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कैसे कैसे आ, ये पर्टिकुलर मेंस का जो एग्जामिनेशन है वो कितना ज़्यादा आपको एकेडमिकली और फिजिकली डिमांड करता है अगर आपको मेरिट लिस्ट में आना है तो। तो लैंग्वेज और एसे के पहले आपके पास इन्फिनाइट टाइम होता है। आप चाहे तो पाँच दिन पढ़ सकते हैं लैंग्वेज और एसे, आप चाहे तो पचास दिन पढ़ सकते हैं। You have infinite time for language and essay. And यही रीज़न है कि कई लोग एसे लास्ट में प्रिपेयर करते हैं पूरे साल भर के मुद्दे देखने के बाद, और जो लैंग्वेज होता है लोग लास्ट में रिवाइज करते हैं जो भी चीज़ है या ऑथर आपने मेमोराइज कर ली, तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं। तो डे वन को ऐसा होता है कि एवरीबडी is a champion, क्योंकि इसके पहले इन्फिनाइट टाइम होता है और कोई भी स्ट्रेस मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट और फिजिकली थके हुए नहीं होते हैं। प्रॉब्लम स्टार्ट होती है डे टू से। आप already three hour plus three hour के पेपर्स लिख के आ चुके हैं, छः घंटे आप ऑलरेडी फिजिकली एग्जॉस्टेड हैं। आने वाले छः घंटे, जब अगर मान लीजिए पाँच बजे एग्ज़ाम छूटता है, आप लगभग सात बजे के पहले अपना रिवीजन स्टार्ट नहीं कर सकते हैं, और सात से मैक्सिमम कर सकते हैं रात के दो बजे तक, जिसमें से अगर आप नेट टाइम देखेंगे तो भले ही आपको लग रहा होगा कि सात घंटे हैं, लेकिन आप बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है, फिर भी आपको साढ़े पाँच छः घंटे से ज़्यादा नहीं मिलना है। या तो आपको नींद कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ेगी या तो रिवीजन कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अब देखिए, मान लीजिए आप डे वन से डे टू में जा रहे हैं, लैंग्वेज पेपर अच्छा गया आपका, ऐसे पेपर अच्छा गया है, ठीक है। अब आपके ऊपर प्रेशर है कि आपको पेपर और पेपर फोर रिवाइज करना है। पेपर थ्री ह्यूज सिलेबस, पूरे सातों पेपरों में सबसे बड़ा सिलेबस है तो पेपर थ्री का है। पेपर थ्री अगर मैं बताऊं ना कि paper three is equal to paper five plus seven combined, जितना कंटेंट सिर्फ पेपर थ्री में है ना, वो मेरे हिसाब से पेपर फाइव और सेवन को आप कंबाइन कर दोगे तो उतना ही सिलेबस बनता है। पेपर थ्री ह्यूज है, इंडियन हिस्ट्री है जो कि खुद में डिवाइडेड है तीन पार्ट में, पॉलिटी है, पबैड है और छत्तीसगढ़ हिस्ट्री है। ये तो आपको रिवाइज करना ही है, और साथ ही साथ पेपर फोर भी खड़ा हुआ है जिसमें मैथ्स है, पीसीबी है और इन्वायरमेंट वाला पार्ट है। ये जो अकेला पार्ट है नॉर्मल दिन में अगर आप बहुत ज़्यादा अच्छे फॉर्म में हैं तो पाँच से छः घंटे लगने हैं आपको उसको रिवाइज करने में, और आपके पास है लगभग साढ़े पाँच घंटा। तो उसके बाद अब अभी आपके पास दो अल्टरनेटिव है, या तो आप पेपर थ्री पूरा रात को रिवाइज कर सकते हैं और जो दोपहर का ब्रेक मिलेगा वहाँ पे आप पेपर फोर रिवाइज करेंगे, ठीक है। या दूसरा चीज़ ये हो सकता है कि आप पेपर थ्री आधा रिवाइज करेंगे और पेपर फोर आधा रिवाइज करेंगे, और वहाँ पे आप अपने किस्मत पे डिपेंड करेंगे कि आपका रिवाइज पोर्शन से चीज़ें आए। मेरा ये मानना है कि अगर आपको C G P S C mains ace करना है तो आपको एक एक पन्ने देख के जाने पड़ेंगे कि जो आपने एफिशिएंट नोट्स बनाए उसके। तो मेरा जो मानना है इसमें जो सही अप्रोच रहेगा वो ये है कि इसकी तैयारी उस दिन नहीं होगी कि आप कैसे रिवाइज करने वाले हैं, इसकी तैयारी होगी ड्यूरिंग your preparation time. पहला स्टेप ये होगा, आपको नोट्स बहुत एफिशिएंट बनाने हैं। जैसे मैंने आपको अपना कॉन्सेप्ट बताया है, जिस प्रकार से मैं एक टॉपिक एक पेज के नोट्स बनाता था, that is that are very easy for me to revise. तो यही अप्रोच आपको करना पड़ेगा। शाम को आप आके वो चीज़ें नहीं कर पाएंगे जो कि आप पहले प्लान कर सकते हैं। This is part of examination preparation कि आपके नोट्स इतनी एफिशिएंट हैं that you are able to revise a huge syllabus in the minimum time possible. तो पहला जो है वो है आपके नोट्स। तो जो नोट्स हैं वो उस दिन प्रिपेयर नहीं हो सकते, आपको इसी के अकॉर्डिंग ये रिवीजन, ये पर्टिकुलर जो ट्रैप है डे टू का, उसको ध्यान में रखते हुए आपको अपने स्ट्रैटेजी बनानी है, आपको अपने नोट्स बनाने हैं। तो सबसे पहले तो आपके नोट्स एफिशिएंट होना चाहिए जिससे पेपर थ्री आप बहुत अच्छे से रिवाइज कर लिए। दूसरा, जब भी दो पेपर हैं साथ में, फॉर एग्जाम्पल डे टू और डे थ्री, तो मेक श्योर कि इसमें से जो सेकेंड पेपर है वो आपको बहुत अच्छे से रिवाइज्ड है, वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में है। तो जो पेपर टू है, सेकेंड पेपर है उस डे का, इस पे आपकी बहुत अच्छी पकड़ होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मेरे लिए पेपर फोर काफ़ी ईजी था रिलेटिवली बाकी पेपर से, तो पेपर फोर मैंने अच्छे से ग्रिप बना के रखी थी और सिमिलरली पेपर सिक्स में ग्रिप बना के रखी थी मैंने। ये मुझे पता था कि अगर मैं पहला जो फर्स्ट पेपर है उसको नहीं पढ़ूंगा, रिवाइज नहीं करूंगा, तो रात को जब मैं बारह बजे स्टार्ट करूंगा उस पेपर को जिसका मेरा सुबह नौ बजे एग्जामिनेशन है, तो मेरे ऊपर प्रेशर बिल्ड होगा एंड मैं हड़बड़ाऊंगा। तो मैंने क्या किया था कि जो पहला पेपर है उसको पहले रिवाइज़ किया। अगर मान लीजिए डे वन हो गया है और मैं डे टू की तरफ बढ़ रहा हूँ, तो मैं आते साथ सात से लेके लगभग ग्यारह बजे तक पेपर थ्री रिवाइज़ करूँगा और लगभग साढ़े ग्यारह से लेके दो बजे तक पेपर फोर रिवाइज़ करूँगा। ठीक है, अगर मेरी पेपर फोर में पकड़ बहुत अच्छी है तो क्या होगा, मैं सात से लेके बारह तक पेपर थ्री रिवाइज़ कर सकता हूँ और लगभग साढ़े बारह से दो तक पेपर फोर रिवाइज़ कर सकता हूँ। तो ये जो पर्टिकुलर सेवन आवर का विंडो है ना, सात से आठ घंटे का विंडो, ये सबके लिए सेम है। उस दिन आप एक्स्ट्रा समय खरीद नहीं सकते हैं। तो इसी सात आठ घंटे के अंदर आपको प्रायोरिटीज प्रायोरिटाइज करना है कि या तो आप four plus four hour revise कर दीजिए, दोनों को इक्वल बांट दीजिए, या फिर आप जो सेकेंड पेपर है उसको पहले से ही काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए और उसको लगभग आप साढ़े पाँच और ढाई घंटे में डिवाइड कर सकते हैं, जो कि मैं करता था पर्सनली। तो, तो, तो डे टू और डे थ्री में की है कि आपके नोट्स बहुत अच्छे से बनना चाहिए। जो सेकंड पेपर है अगले दिन का, वो आपको बहुत अच्छे से रिवाइज होना चाहिए। और आप स्टार्ट करेंगे तो पहले पेपर से स्टार्ट करेंगे ताकि बारह बजे तक वो रिवाइज हो जाए और आपको स्ट्रेस ना पड़े। वंस अगेन ये मेरी पर्सनल स्ट्रैटेजी है, आप डिफरेंट टाइप से इसको आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, but the most important thing is कि ये जो पर्टिकुलर मैनेजमेंट है डे टू और डे थ्री का, इसको आप मॉक टेस्ट में प्रैक्टिस करके रखें, क्योंकि यहाँ पे ऐसी कोई भी चीज़ नहीं होने वाली है जो बहुत ज़्यादा एक्सेप्शनल है। यहाँ पे वही चीज़ें होंगी जो आपने प्रैक्टिस करी है बहुत दिनों से, जो कि आपकी बॉडी यूज टू है। क्योंकि डे वन के बाद कईयों का पूरा हाथ दर्द होता है, लोग बर्फ़ में अपना हाथ डुबा के रखते हैं, किसी की बैक एक कर रही होती है, किसी की आंखें लाल हो जाती हैं, कोई स्लीप डिप्राइव्ड होता है। तो ये फिजिकल एक्सर्शन जो है उसके साथ ही आपको परफॉर्म करना है मेंस में। तो जैसे आपने डे टू में किया, अब डे थ्री में आएंगे तो ऑलरेडी आप फिर से छः घंटे लिख के आए हैं, प्लस आप स्लीप डिप्राइव्ड हैं क्योंकि day two was very heavy. लेकिन वंस अगेन आपको डे थ्री के लिए भी रिवाइज करना है, तो वंस अगेन वही स्ट्रैटेजी है। पेपर सिक्स पे मेहनत करिए एग्जामिनेशन के पहले ही, लगभग एक महीने डेढ़ महीने पहले ही पेपर सिक्स इतना अच्छे से कर लीजिए कि आपको पेपर फाइव के लिए रिलेटिव टाइम मिल जाए। Paper five current affair heavy होता है, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि इसमें आप पहले Current Affairs रिवाइज करिए पेपर फाइव में, फिर इकोनॉमिक सर्वे रिवाइज करिए, फिर बजट रिवाइज करिए। इसके बाद जो Static पोर्शन है उसको रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि जो Static पोर्शन है ना वो मोर और लेस आपको आ जाएगा। अगर वो ड्रेनेज सिस्टम और छत्तीसगढ़ के बारे में बोलेगा तो आप कहीं ना कहीं लिख लेंगे, क्योंकि आपने पिछले तीन साल में उसको 200-300 बार पढ़ा हुआ है एंड वो आपके एकदम सबकॉन्शियस में आ गया है। अगर वो बोलेगा महानदी ड्रेनेज सिस्टम बताओ तो everybody knows the map, origin सबको पता है, लेंथ सबको पता है, ट्रिब्यूटरी सबको पता है, इंपॉर्टेंस सबको पता है, तो वहाँ पे वो ज़्यादा इशू नहीं होने वाला है। लेकिन अगर वो ये बोल देता है कि पर्टिकुलर सेक्टर का जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कितना है या ग्रोथ रेट का क्या पैटर्न है, तो दिस इज़ वेरी स्पेसिफिक. तो तभी आप आएगा जब आपने इकोनॉमिक सर्वे रिवाइज करके रखा है। तो वही है कि पेपर फाइव में जो डायनामिक पार्ट है वो पहले रिवाइज कर लिए और जो Static पार्ट है उसको देख लीजिए, फॉर्मेलिटी कंप्लीट कर लीजिए एंड जो बचा हुआ टाइम है उसको पेपर सिक्स कर लीजिए। डे फोर रिलेटिवली ईजी होता है, लेकिन यहाँ पे लोगों के साथ क्या होता है कि लोग बहुत ओवर कॉन्फिडेंस में आ जाते हैं कि पिछले दो दिनों में तो हमने पहाड़ वाला सिलेबस करके रखा है तो हमको ज़रूरत नहीं है पेपर सेवन पढ़ने के लिए। तो क्या करते हैं, तो यूजुअली सात बजे जो रिवीजन स्टार्ट होता है ना, ये नौ बजे करते हैं। उसका नौ से दस पढ़ेंगे और किसी दोस्त को फ़ोन लगाएंगे कि भाई क्या चल रहा है। तो उस कारण क्या होता है कि ये जो रिवीजन आपका दो बजे रात को ख़त्म हो जाना चाहिए था, कभी कभी चार बजे तक चले जाता है। तो जस्ट बिकॉज आपका सिंगल पेपर है उस दिन, डोंट गो ईजी, सात बजे से ही स्टार्ट करिए, बारह बजे तक ख़त्म कर दिए। और जो आपका स्लीप डिप्रिवेशन रहा है पिछले डे टू और डे थ्री के कारण, आप चार चार घंटे सोए हैं, please have a nice six to seven hours of sleep on day four. ठीक है, आराम से सोइए। पेपर सेवन का जो डायनामिक पार्ट है वो कवर कर लीजिए, Static पार्ट है वो कवर कर लीजिए। पेपर सेवन का नेचर ऐसा है कि अगर वो अच्छा सेट हो गया तो ठीक है, वरना नए क्वेश्चन तो सबके लिए ही नए हैं। तो थोड़ा लाइट लीजिए डे फोर में, और अपने आप नींद आप जितनी भी बची हुई है वो कंप्लीट कर सकते हैं पेपर सेवन के लिए। अगर कन्वेंशनली बताएं कि विच पेपर काउंट्स मोर, तो मुझे लगता है ऐसे कई पेपर होते हैं जिनके अपने लिमिटेशन होते हैं। For example over the years मुझे रियलाइज़ हुआ है कि पेपर थ्री की अपनी लिमिटेशन है, पेपर थ्री की अपनी लिमिटेशन है। पेपर थ्री में आप यूजुअली अगर एक ठीक ठाक स्टूडेंट है वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा नहीं जा सकता है। उसी तरीके से पेपर सेवन का जो पार्ट सेट हो रहा है वो भी मुझे लग रहा है कि वन ट्वेंटी के ऊपर जाना इज़ अ डिफिकल्ट पार्ट। वहीं अगर मैं बोलूँ कि कितनी अपॉर्चुनिटीज़ है कौन से पेपर में, तो मुझे लगता है पेपर वन लैंग्वेज बहुत आसानी से आप वन फोर्टी प्लस स्कोर कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन that year का पेपर। पेपर टू मुझे लगता है कि सुपर क्रिटिकल, ये सबसे क्रिटिकल है मेंस एग्जामिनेशन में, क्योंकि पेपर वन आप सिखा सकते हो लोगों को, संधि समास पर्यायवाची विलोम इज नथिंग वेरी न्यू। अगर आप कुछ जीएस रट सकते हो तो आप लैंग्वेज पेपर भी रट सकते हो। लेकिन paper two is an art. हर कोई फैक्ट्स होने के बावजूद एक अच्छा एस्से लिखे ज़रूरी नहीं है। इसलिए पेपर टू एस्से की आपकी बहुत अच्छे से तैयारी करनी है, आपको साल भर एस्से लिखना है, हर महीने एस्से लिखना है छत्तीसगढ़ और इंडिया के दो दो टॉपिक पे, और उसको रिव्यू करवाना है। और जितने ज़्यादा लिटरेरी स्किल्स हो सकते हैं, पोएम, श्लोक, indices, anecdote, short stories, quotes, इन पे पकड़ बनानी है। पेपर टू का फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है। अगर आप पेपर टू को इग्नोर कर रहे हैं तो हो सकता है आपके नाइन्टी फाइव मार्क्स आ जाए पेपर टू में, और वहीं अगर किसी ने सिर्फ पेपर टू में ध्यान दिया है तो हो सकता है उसके वन फोर्टी फाइव मार्क्स आ जाए। तो ये जो पचास नंबर का डिफरेंस है, इसको जीएस से कंपनसेट कर पाना इज़ वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि अगर आपने वन ट्वेंटी थ्री स्कोर किया है पेपर थ्री में और आपके नियरेस्ट कॉम्पिटिटर जो आप ही के लेवल का है वो वन हंड्रेड सेवनटीन से कम नहीं जाने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे जो छः मार्क का लीड है that will not be able to compensate जो पचास मार्क की लीड उसने ऑलरेडी ऐसे पेपर में ले ली है। तो लोगों का सिलेक्शन ना होने का या पीछे रैंक आने का कारण यही होता है कि पेपर वन और पेपर टू में वो अंडर स्कोर करते हैं और बाकी लोग रिलेटिव ज़्यादा एडवांटेज में रहते हैं उनके कंपैरिजन में। सिमिलरली मैं वही यही कहूँगा कि पेपर फोर अब बहुत स्कोरिंग हो गया है। अगर आपने मैथ सेक्शन बना लिया है तो कहीं ना कहीं आपका जो वन थर्टी फाइव प्लस है वो तय है, ठीक है। क्योंकि अगर पार्ट वन में आपको 50 नंबर मिलते हैं, पार्ट टू में आपने मैथ्स बना लिया है तो लगभग 40 प्लस है, और पार्ट थ्री में भी अगर मान लीजिए आपको 45 मिलता है तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि 135 का जो स्कोर है वो बैठ जाता है। तो पेपर फोर में आपको ध्यान देना है। पेपर फाइव अब स्कोरिंग हो गया है, पहले इकोनॉमिक्स नहीं बनती थी कन्वेंशनली 2018 के पहले तक, लेकिन अब लोगों को इकोनॉमिक्स समझ में आने लग गई है और geography, Indian geography, Chhattisgarh geography और जो इकोनॉमिक सर्वे का जो करंट रिलेटेड जो ओरिएंटेशन हो गया है अब इकोनॉमिक्स वाले पेपर में, तो मुझे लगता है वो कहीं ना कहीं लोग क्रैक कर रहे हैं। Paper six is also good paper, mostly static portion है एंड यहाँ पे भी लोग 130 प्लस अच्छे से स्कोर कर रहे हैं। वंस अगेन जो लिमिटेशन वाले पार्ट है उसमें पेपर सेवन को मैं डालूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि पेपर सेवन में मोर और लेस 120 के ऊपर जा पाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आईपीसी के सेक्शन, सीआरपीसी के सेक्शन और पर्टिकुलर लॉज के सेक्शन पूछ दे रहा है, और इंटरनेशनल अफेयर्स से जो क्वेश्चन आ रहे हैं दस दस मार्क में खासकर, फॉर एग्जांपल डब्ल्यू एच ओ का कुछ ब्लूप्रिंट था कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड, वहीं इंडो चाइना वॉर था, कोरियन वॉर था, ये सब कन्वेंशनली हमारे सिलेबस में नहीं है और एक टिपिकल cgpsc एस्पिरेंट को इस प्रकार के इंटरनेशनल रिलेशन हैंडल करने की आदत नहीं है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि पेपर सेवन का भी अपर लिमिट है। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि which paper counts more and which paper counts less. अब मैं बात करूंगा कि what makes a good answer. देखिए जो गुड आंसर है मुझे लगता है पर्सनली, पहले तो content, it should address what the question is asking. दूसरा होता है प्रेजेंटेशन, कि आपने जो लिखा है वो विजिबल है पर्टिकुलर एग्जामिनर को या नहीं, या उसको ढूंढना पड़ रहा है। तीसरा ये होता है सब हेडिंग्स। फॉर एग्जांपल अगर इम्पैक्ट ऑफ एयर पॉल्यूशन पूछा है और आपने सीधा पैराग्राफ स्टार्ट कर दिया है, तो ये जो अप्रोच है थोड़ा सा वीक है। इससे कंपेरेटिवली स्ट्रॉन्गर अप्रोच क्या है कि आप उसको डिवाइड कर रहे हैं impact on humans, animals, plants, environment, biodiversity, ठीक है, ये कर सकते हैं। तो ये जो सब हेडिंग्स है मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं अपने आंसर्स को स्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के लिए। चौथा, Current Affairs. अगर आपने पहले लाइन या आखिरी लाइन में एक Current Affairs सैंडविच बना के रखा है, ठीक है, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है एग्जामिनर को समझने में कि you are a very well read fellow. तो मुझे लगता है कि यहाँ से मार्क्स पाना रिलेटिवली ईजी हो जाता है। पांचवा ये है कि कितने ग्राफिकल आंसर लिखते हैं आप। देखिए टेक्स्ट पढ़ पढ़ के ना मैं खुद बोर हो जाता हूँ, इसलिए एट टाइम्स मेरे को जब भी मौका मिलता है मैं फ्लो चार्ट्स ऐड कर देता हूँ अपने पेपर्स में। पाई चार्ट ऐड कर दीजिए, ग्राफ ऐड कर दीजिए, मैप ऐड कर दीजिए, ठीक है, मैप ऐड कर दीजिए। मैप पे मेहनत करिए। मैंने कईयों को देखा है छत्तीसगढ़ बनाते हैं तो मुझे लगता है सिंघाड़ा बना दिया है। थोड़ी सी मेहनत करिए, छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ टाइप दिखना चाहिए और इंडिया इंडिया टाइप दिखना चाहिए। तो प्लीज़ उसको ग्राफिकल आप रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो मुझे लगता है कि अच्छा खासा आप आंसर लिख सकते हैं। साथ ही साथ मुझे लगता है कि एक सिमेट्रिकल आंसर, फॉर एग्जांपल अगर पर्टिकुलर चीज़ें लेफ्ट से ही स्टार्ट हो रही है, ठीक है, और राइट में ख़त्म हो रही है, और ऐसा करके एकदम डिससिमेट्री नहीं हो रही है, तो कहीं ना कहीं वो अच्छा ऐड करता है। पॉइंट लिख रहे हैं सब एक साथ लिखिए लाइन में। अगर आप उसको और लाइन करना चाहते हैं तो ऐसा लिख सकते हैं। ये जो सिमेट्री हो गई काफ़ी इंपॉर्टेंट। अगर आप पैराग्राफ्स में लिख रहे हैं तो मेक श्योर कि पैराग्राफ का एक ही लाइन के नीचे चेक चेंज हो। जैसे पैराग्राफ चेंज अब यहाँ पे हो रहा है, फिर यहीं से स्टार्ट हो, फिर चेंज हो रहा है, फिर यहीं से स्टार्ट हो। तो ये जो जो सिमेट्री है मुझे लगता है ये काफ़ी अच्छी लगती है देखने में एग्जामिनर को। Last but not the least, अगर आपका पेपर नीट है और आपकी हैंड राइटिंग डिसेंट है, ये लेजिबल है, पढ़ने लायक है, तो ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छा इंप्रेशन देता है। ठीक है, तो नीटनेस में जो एलिमेंट है जो मैंने पर्सनली रियलाइज़ किया है, स्केल का यूज़ करिए। जब भी कोई डायग्राम बना रहे हैं ना तो स्केल से ड्रॉ करिए मार्जिन, डब्बा बनाइए, शर्माइए मत, ठीक है। और last but not the least, जो मेरे को बहुत लेट रियलाइज हुआ था अपने प्रिपरेशन के दौरान कि अंडरलाइन करना is also equally important. Keywords को हाईलाइट करिए, अंडरलाइन करिए टू मेक श्योर कि एग्जामिनर उसको पर्टिकुलर सेक्शन को नोटिस करे। अब सबसे बड़ा ये डिबेट होता है कि पैराग्राफ में लिखे या बुलेट में लिखे। तो मैं सिंपल से आपको लिख के बताता हूँ कौन सा अप्रोच सही है, कौन सा अप्रोच नहीं है। कोई चीज़ें हैं मैंने लिखी हुई है यहाँ से, ठीक है, ये पैराग्राफ अप्रोच है। अब बुलेट अप्रोच देखते हैं क्या है। आपको क्या लग रहा है कि किसमें मुझे डायमेंशंस देखने में ईजी होगा, पैराग्राफ में या बुलेट में? This is a normal logic, एकदम विजुअल चीज़ है ये, ग्राफिकल चीज़ है। You know कि बुलेट में बहुत ईजिली आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एग्जामिनर जब मार्क्स देगा तो एक जो उसकी थिंकिंग होती है वो क्या होती है कि इसने कितने ज़्यादा पॉइंट्स दिए हैं, डायमेंशंस दिए हैं। पॉइंट ढूंढना इसमें पॉसिबल है क्या? पॉसिबल है, एफर्ट लगेगा। इसमें कितना एफर्ट लगेगा? डेफिनेटली इससे कम। तो मुझे लगता है कि bullet makes it very easy for the examiner. जो पॉइंट वाइज आप जो लिखते हैं, it makes it very easy for the examiner कि वो उसको देख पाए आपने क्या क्या लिखा है। एंड आदमी पॉइंट पढ़ता है। एंड यहाँ पे अगर उसने 19 पॉइंट दिए होंगे ना, लेकिन इसमें काउंटिंग नहीं है चीज़ों की। यहाँ पे इसने आठ चीज़ें दी हैं लेकिन इसकी काउंटिंग है। तो जब आठ मार्क में क्वेश्चन आंसर देने की बारी आएगी तो हो सकता है बहुत अच्छे आंसर को इनको साढ़े पाँच दे दे, लेकिन just because this is readable and he has a comparatively weaker content but he will get six out of eight. तो आधे मार्क्स का जो डिफरेंस है, अगर आप 45 क्वेश्चंस के अक्रॉस कैलकुलेट करेंगे तो कुछ नहीं तो कुछ नहीं 17 से लेके 20 नंबर का फर्क तो पड़ता ही है आंसर्स में। ठीक है, तो ये एक बहुत ही नॉर्मल विजुअल अप्रोच है, कॉमन सेंस वाली बात है कि bullet are more effective in representing your content. Why symmetry matters? क्योंकि वंस अगेन जो विजुअली अपीलिंग होता है आंसर, जो इजी टू रीड होता है, ये एग्जामिनर के लिए इजी हो जाता है चीज़ों को आइडेंटिफाई करने के लिए। और जैसे ही इजी होता है एग्जामिनर के लिए, मुझे पर्सनली ऐसा फील हुआ है, he is very lenient in giving marks. दो कॉपी आई हुई हैं, एक कॉपी में उसका हर चीज़ ढूंढना पड़ रहा है जो नीटली अरेंज नहीं है, एक कॉपी है जिसमें सब कुछ नीटली अरेंज्ड है, और एक पर्टिकुलर एग्जामिनर को 50 से 70 कॉपी चेक करनी है दिन में। तो अगर आपसे पहले 50 लोग इस टाइप से लिखे हुए हैं और आप फिफ्टी फर्स्ट इंसान हैं जिन्होंने बहुत सिमेट्री रिप्रेजेंट करी है, तो जो रिलेटिव मार्किंग होती है उसमें आपको एडवांटेज होता है। ये जो सिमेट्री होती है वो आपके क्लैरिटी ऑफ थॉट्स को बताती है, आपका अप्रोच को बताती है, आप बताती है कि अपने सिस्टमेटिक इंसान है और कितने अच्छे से आपने उस कॉन्सेप्ट को समझा है। तो कहीं ना कहीं सिमेट्री मैटर्स। और आपको मार्क्स अगर इंप्रूव कर रहे हैं तो you have to write a very symmetrical answer, जमा हुआ, जमा के लिखना है। स्पाइसिंग विद Current Affairs का फंडा एकदम से सिंपल है मेरा। जो स्टार्टिंग लाइन है वहाँ पे Current Affairs ऐड करो, जो लास्ट की लाइन है वहाँ Current Affairs ऐड करो, ताकि एग्जामिनर को आंसर में घुसते साथ पता चले कि आप पढ़ के आए हैं, और लास्ट लाइन से आप उसको रिवाइंड करवा दो कि मैं पढ़ के आया हूँ, मार्क्स अवॉर्ड करते हुए देख लीजिएगा। तो मुझे लगता है कि पॉइंट फाइव से वन मार्क का फ़ायदा तो होता है अगर आप पहले में Current Affairs लिखेंगे और लास्ट में Current Affairs लिखेंगे तो। मैनेजिंग टाइम सबसे क्रूशियल एलिमेंट होता है। जो पेपर होता है आपका जीएस पेपर, मुझे लगता है तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है, part one, part two, part three. Seventy five marks, fifty marks, seventy five marks. मेरा जो मैनेजमेंट रहा है टाइम को लेकिन पेपर में ऐसा रहा है कि पहला सेक्शन मैं वन आवर में कंप्लीट करूँगा, दूसरा 45 मिनट्स में, तीसरा वन आवर में। जो ओवरऑल मेरा पेपर जो कंप्लीट होता था, जो मुझे रियलाइज़ हुआ है, वो ऐसा होता था 2019 मेंस में कि मैं लगभग 55 मिनट में इनको कवर करता था, इसको लगभग मैं 45 मिनट में ही करता था और इसे भी लगभग मैं 55 मिनट में कवर, कवर करता था। तो दो घंटे पैंतीस मिनट, दो घंटे चालीस मिनट तक मेरा पेपर कंप्लीट हो जाता था। और वो इसलिए कंप्लीट नहीं होता था कि मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा है, नहीं, वो इसलिए कंप्लीट होता था क्योंकि मैं टू द पॉइंट आंसर लिखता था। एंड एक बुलेट पॉइंट लिखने के कारण ये होता था कि मेरे बहुत सारे स्पेस बच जाते थे और प्लस मैं ओवर एक्सप्लेन नहीं करता था, हर चीज़ को अंडर एक्सप्लेन करता था। ठीक है, कंप्लीट सेंटेंसेस में मैं नहीं लिखता था, मैं ऐसे उसका सेंस डिलीवर कर देता था, उतने ही वर्ड्स यूज़ करता था। एंड ये रीज़न है कि कम लिखने के कारण, सिमेट्रिकल लिखने के कारण, बहुत अच्छे से स्पेस इंटेलिजेंटली अगर मैंने स्पेस छोड़ दिया किसी फ्लो चार्ट में, जैसे मैंने किसी आंसर को ऐसे लिख दिया इस फॉर्म में, तो ये जो स्पेस बची हुई है ना, ये मेरा टाइम बचाती थी चीज़ों में, इनके बीच की जो स्पेस है ये लगभग आप जोड़ के देखेंगे तो at least there are two lines. Two lines का मतलब सिक्सटीन वर्ड्स। अब सिक्सटीन वर्ड अगर आप बचा लिए तो लगभग आपने डेढ़ सौ से वर्ड की सेविंग कर ली है पर्टिकुलर पूरे पेपर भर में। तो ये जो है मेरा टाइम बचाता था। It's not about speed, it's about how you write. अगर आप कम स्पीड भी लिखते हैं तो भी you can cover your paper at this time. बात है कि आप कितने अच्छे से जमा के लिख रहे हैं, कितने इंटेलिजेंटली अपना स्पेस मैनेजमेंट कर रहे हैं। तो managing time is nothing but the management of space. Line bound examination है तो जिस प्रकार से आप स्पेस मैनेज करेंगे उतना ही अच्छा आपका टाइम मैनेज होने वाला है। तो ये पर्टिकुलर मैं फॉलो करता था। और जो सेकेंड ट्रिक है जो मैं यूज़ करता था वो ये था कि जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें मैं ऐसे लिखता था जैसे ये सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है और पाँच मिनट बचे हैं और मुझे लास्ट क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करना है और मुझे लास्ट क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करना है। तो यहाँ पे जो हरी होता है, जो स्पीड होता है, मैं उसी स्पीड से लिखता था। कई लोगों के साथ दिक्कत क्या होता है कि वो मोती पिरोने बैठ जाते हैं, बहुत ही सुंदर हैंड राइटिंग में लिखेंगे चीज़ें, कैलीग्राफी दिखा देंगे अपने पूरे पहले क्वेश्चंस में। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन ऐसा होता है पंद्रह मार्क के क्वेश्चन, बीस मार्क के क्वेश्चन, कईयों के पैंतीस मार्क के क्वेश्चन छूट जाते हैं। ऐसी गलती नहीं करनी है, स्टार्टिंग से रगड़ना है पेपर को और स्टार्टिंग से स्पीड मेंटेन करनी है। और from first question to last question आपको लिखना ऐसे ही है कि आप लास्ट क्वेश्चन लिख रहे हैं। और ये चीज़ प्रैक्टिस करनी है आपको मॉक टेस्ट में। और जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको पता चलता रहेगा कि मैं लीड कर रहा हूँ कि मैं लैग कर रहा हूँ। और जो मैंने बेंचमार्क बता दिया है one hour forty five minutes, और वन आवर का। ये एक ना मॉक टेस्ट में मैंने डिवाइस किया था, तो यहाँ से मेरे को रियलाइज़ हो गया कि अगर एक घंटे से कम में कंप्लीट हो रहा है पेपर तो मेरा पेपर नहीं छूटने वाला है। वहीं अगर एक से एक दस हो गया, एक पाँच हो गया पहला सेक्शन, एक एक one hour five minutes and one hour ten minutes, तो मुझे पता है कि मुझे स्पीड अप करना पड़ेगा सेकंड सेक्शन में। जो सेकंड सेक्शन है उसको एज अ बफर यूज़ करिए, क्योंकि आपको एक्स्ट्रा फिफ्टीन मिनट्स प्रोवाइड करता है। तो अगर आप पहले पेपर के सेक्शन के में बहुत ज़्यादा अपनी एनर्जी लगा चुके हैं, टाइम लगा चुके हैं, तो मेक श्योर कि सेकंड वाले पेपर में कवर कर लीजिए। तो जितने भी टाइम एडजस्टमेंट है ना, मेक श्योर कि सेकंड पेपर तक हो ही जाए, सेकंड पार्ट तक हो ही जाए। तो one hour forty five minutes में आपके part one plus two cover हो ही जाना चाहिए, वरना फिर प्रेशर बिल्ड होगा एंड जो ओपन एंडेड क्वेश्चन है आठ दस और पंद्रह नंबर के, इसमें कॉम्प्रोमाइज़ होगा क्योंकि आपको सोचने का टाइम नहीं मिलेगा। तो प्लीज़ अगर आपको स्पीड बनानी है स्टार्टिंग से ही बहुत स्पीड से लिखिए। पेपर का जो पार्ट टू होता है जो 45 मिनट में कवर होना चाहिए, जो 50 मार्क का होता है, that is the key to completing paper on time. कुछ भी एडजस्टमेंट इधर उधर होता है तो पार्ट टू को अटेम्प्ट करते टाइम आप मैनेज कर सकते हैं। मैनेजिंग स्ट्रेस, स्ट्रेस जो होता है सिलेबस का अनरिटन पार्ट होता है। आपको स्ट्रेस हैंडलिंग के लिए ऐसा करना है कि पहला आपको फिजिकली वर्कआउट करना है, ठीक है। बैठे बैठे अगर रहेंगे तो जो नेगेटिविटी होती है बहुत बढ़ जाती है, तो जाके आप वर्कआउट करिए, पसीना बहाइए एंड मेक श्योर कि आप daily at least at least walking include करिए अपने डेली शेड्यूल में, या फिर आप जिम भी कर सकते हैं, आपके ऊपर है जो भी फिजिकल एक्टिविटी आपको सूदिंग लगे। दूसरा आपका स्ट्रेस मैनेज करने का तरीका है कि एक हॉबी बना लीजिए। वो हॉबी कुछ भी हो सकती है, गार्डनिंग हो सकती है, म्यूज़िक हो सकती है, या फिर हो सकता है कोई आपने सीरीज़ देख लिया नेटफ्लिक्स में या किसी और प्लेटफॉर्म में। तो ये हो गई आपकी हॉबी। तीसरा ये है कि you should have a good circle of friends, ठीक है। मेक श्योर कि आप एक ही एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप जितनी भी चीज़ें होती हैं शेयर करिए आपस में, और जो आप फेस कर रहे हैं, आपका प्रीलिम्स नहीं निकला है दो बार से, तो स्पेसिफिकली हो सकता है कि ऐसी टाइप का आपका दोस्त का भी हो जिसका लास्ट दो बार से प्रीलिम्स नहीं निकला है, उसके साथ मिलिए, स्ट्रैटेजाइज करिए चीज़ों को एंड साथ में रहिए। क्या कभी कभी ऐसा होता है कि पेरेंट्स के साथ आप हर चीज़ शेयर नहीं कर पाते हैं, तो अगर आपके बहुत अच्छे दोस्त हैं तो वहाँ से आपका स्ट्रेस मैनेजमेंट हो जाता है। Last but not the least, family and relationships अच्छे से मैनेज करिए, क्योंकि अगर अकेडमिक जो प्रेशर होता है वो तो आप हैंडल कर लेंगे, लेकिन अगर इस डायमेंशन से आपको कुछ प्रेशर आ रहा है तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है चीज़ें हैंडल करने के लिए। तो अगर आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट करना है तो फिजिकली फिट रखिए, अपने आप को एंटरटेन करिए हॉबी से, और फ्रेंड्स फैमिली और रिलेशनशिप अच्छे से मैनेज करिए।
सबसे बड़ा जो क्वेश्चन होता है of managing the revision in CGPSC, वो कैसे मैनेज करना है, तो उसका मेरा यही कहना है कि आपको साइकिल्स दौड़ानी है। पहला जो साइकिल होता है, पहला जो साइकिल होता है वो सबसे बड़ा होता है। फॉर पर्सनली मुझे अपना फर्स्ट रिवीजन करने में, मतलब all paper, all seven papers revise करने में मुझे लगभग लगते हैं फोर्टी डेज फर्स्ट राउंड में। उसके बाद इसी को कट शॉर्ट होके वो लगभग हो जाता है ट्वेंटी फाइव डेज मेरे केस में, आप लोग के लिए डिफरेंट हो सकता है। फिर ये कट शॉर्ट होके हो जाता है फिफ्टीन डेज। फिर लास्ट में जो एग्जामिनेशन वीक होता है वहाँ पे लगभग हो जाता है सेवन डेज। ठीक है, जो पहला जो होता है रिवीजन वो हमेशा बहुत ही हैवी होगा। इसमें आप ट्राई करिए कि बहुत डेप्थ तक पढ़ें, जितने भी नोट्स हैं सब कुछ पढ़ें। जो नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव डेज है यहाँ पे आपको फोकस करना है कि आप कितना रिकॉल करें इस डेप्थ से। नेक्स्ट लास्ट फिफ्टीन डेज है उसमें आपको उन एरिया से फोकस करना है जहाँ से पॉपुलर पास्ट ईयर क्वेश्चंस बनते आए हैं। फॉर एग्जांपल हिस्ट्री में इंडस वैली से क्वेश्चन बना ही है, ठीक है। आ, उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इकोनॉमिक्स में budget, economic survey, current affair काफ़ी हैवी रहता है। तो ये जो चीज़ें हैं इनमें आपको ज़्यादा फोकस करना है। लास्ट के सेवन डेज में आपको बस अपनी फेमिलियरिटी चेक करनी है। आपको याद आना चाहिए कि इस पर्टिकुलर नोट्स में लेफ्ट साइड ऊपर कौन सा है, राइट साइड ऊपर कौन सा है, मैंने कौन से फैक्ट कहाँ रखे हैं। तो सेवन डे आते आते सब कुछ बहुत ही ईजी हो जाता है। जो पहला फेज़ होता है इसमें आप थोड़े से अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं, आपको लगता है कि रिवाइज हो पाएगा नहीं हो पाएगा। दूसरे में थोड़ा कॉन्फिडेंस आता है लेकिन नर्वसनेस रहती है। फिफ्टीन डेज में आपको ऐसा लगने लगता है कि मैनेज हो जाएगा, और लास्ट के सेवन डेज वाले रिवीजन आपको ऐसा लगता है कि you are going to ace the examination. तो ये एक माइंडसेट होता है, ये एक साइकिल होता है रिवीजन का। चीज़ें एक बार में नहीं बैठेंगी, उसको धीरे धीरे करते रहिए। तो जो रिवीजन मैनेज करने का जो पेपर वाइज स्ट्रैटेजी मैं कैसे करता था कि पेपर वन डेली पढ़ना है, पेपर टू के सिनॉप्सिस मैं कुछ कुछ देख लेता था, कोट वोट ये जो भी शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर किए थे। और जो पेपर थ्री है इसको मैं ट्राई करता था कि लास्ट में पढ़ूँ, लास्ट के ट्वेंटी डेज बिफोर एग्जामिनेशन पढ़ता था, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है और मुझे लगता था कि कहीं ना कहीं अगर मैं पढ़ भी लूँगा, अगर मैं एग्जामिनेशन के फोर्टी फाइव डेज पहले पढ़ लिया तो अगर उसको मैं फोर्टी एट डे तक देखूंगा तो पूरा ऑलमोस्ट पूरी की पूरी इंडियन हिस्ट्री धुल जाती थी मेरे दिमाग से। तो मैंने यही प्रायोरिटाइज किया था कि पेपर थ्री लास्ट में मैं रिवाइज करूँगा। जो आपके सबकॉन्शियस में होने चाहिए या कहेंगे टिप ऑफ द टंग में होना चाहिए, वो है पेपर फोर मेरे एक्सपीरियंस से, और पेपर सिक्स।
रीज़न ये है क्योंकि इनके साथ पेपर थ्री भी आपको रिवाइज करना है उस पर्टिकुलर छः घंटे में और पेपर फाइव भी रिवाइज करना है। तो मेरी एडवाइस यही है कि पेपर फोर और पेपर सिक्स पे एक्सटेंसिवली मेहनत करिए। फिर लास्ट में पेपर सेवन होता था। तो इनका जो क्रोनोलॉजी मैं कैसे जमाता था, सबसे पहले मैं स्टार्ट करता था पेपर वन और टू पैरेलली चल रहे हैं, ठीक है, ये दोस्तों के साथ डिस्कशन होके कुछ करके इसमें कंटेंट रोज प्रिपेयर हो रहा है, ठीक है। सबसे पहले पेपर सेवन सेवन करता था, फिर सिक्स करता था, फिर फाइव करता था, सिमिलरली फोर और लास्ट में थ्री करता था। ये मेरा राउंड वन हुआ करता था। सेकेंड राउंड में मैं क्या करता था, इसको पलट देता था, फोर फाइव सिक्स सेवन थ्री, ठीक है, ये होता था सेकेंड राउंड में। और जो थर्ड राउंड है जिसमें यूजुअली एग्जामिनेशन आ जाता था या हेल वीक होता था, उसमें मैं क्या करता था, फिर से साइकिल उल्टा कर देता था, सात छः पेपर फाइव फोर और थ्री, ताकि जो मेरा एग्जामिनेशन है उसके जस्ट कुछ दिन पहले मेरा पेपर थ्री रटा हो, क्योंकि बहुत ही वोलेटाइल सिलेबस है एंड जो सबसे ज़्यादा रिटेंशन मुझे चाहिए होता था वो पेपर थ्री के लिए चाहिए होता था, तो उसको सबसे लास्ट में रिवाइज करता था, वो सबसे ताज़ा रहता था और मुझे पॉइंट रिकॉल करने में ईजी होता था। पेपर फोर और पेपर सिक्स ये आपका फोर्टे होना चाहिए, आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स होने चाहिए, ठीक है। अगर ये स्ट्रॉन्ग है ना तो पेपर फाइव और पेपर थ्री का रिवीजन उस पर्टिकुलर रात को, ठीक है, एग्जामिनेशन के वन नाइट बिफोर मैं आपका बहुत प्रेशर वेव ऑफ कर देते हैं। तो पेपर सिक्स और फोर आपको स्ट्रॉन्ग रखना है और इस टाइप का एक साइकिल आपको चलाते रहना है। पहले ऐसा चला दिए, फिर उसी साइकिल को उल्टा कर दिए एंड फिर उसी साइकिल को उल्टा कर दिए। तो इस टाइप का अगर आप मैनेज करेंगे, इस टाइप से जमाएंगे अपने रिविजन को, अपने पेपर्स को, तो मुझे लगता है काफ़ी फ़ायदा होता है। Managing health, mental and physical, देखिए लोगों को लगता है कि ये बहुत ज़्यादा मेंटल है एग्जामिनेशन, लेकिन people are very much wrong. Mains जो है बहुत ज़्यादा फिजिकली डिमांडिंग है। You have to write six hours, you have to sleep less than five hours if you are revising complete syllabus, ठीक है। इस फिजिकली फटीग में you have to revise two papers in under seven hours, और वो तब जब आप छः घंटे लिख के आए हो, आप सच्चे से सोए नहीं हो और आप बहुत ज़्यादा थके हुए हो और आपके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है एग्जामिनेशन का। लोगों के ऐसे होते हैं, कमर दर्द होने लगती है, हाथ पूरा सूज जाता है, उंगलियां छिल जाती हैं। मैंने तो ऐसे ऐसे कईयों को देखा है कि आँख पानी पानी हो जा रहा है उनका, आंखें लाल हो गई, वो पढ़ नहीं पा रहे हैं। मैनेज करने का एक ही तरीका है। एकेडमिक्स तो हर कोई प्रिपेयर करता है, लेकिन फिजिकली आपको खुद ही प्रिपेयर करना पड़ा है अपने आप को। वर्कआउट करिए, फिजिकल एक्टिविटी किसी फॉर्म ऑफ कार्डियो आप इंक्लूड करके रखिए, क्योंकि सबसे बड़ा जो क्वालिटी होती है एक पर्टिकुलर एथलीट की या फिर फिजिकली एक्टिव पर्सन की, वो होती है रिकवरी। तो दिस जो साइकिल होता है ना, छः घंटे लिखना, पाँच घंटे से कम सोना, ये बहुत बड़ा फिजिकल शॉक होता है आपके बॉडी पे। और जो ये जो फिजिकल शॉक है उससे रिकवर करना is very necessary, and recovery हमेशा इफेक्टिव उसी आदमी की रहेगी जो रोज वर्कआउट कर रहा है और कार्डियो कर रहा है। तो अगर if you want to be at your mental prime during the mains examination, you also have to be in your physical prime. Only a healthy body can carry a healthy mind, and only a healthy mind can ace the mains examination. अगर आप वहाँ परेशान हैं, अपने बेस्ट में नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप कॉम्प्रोमाइज़ होने वाले हैं। तो मेक श्योर कि फिजिकल फिटनेस भी आप साथ में ध्यान रखें अपने प्रिपरेशन के दौरान। Perfect time for answer writing practice. जैसे आपका पर्टिकुलर सिलेबस का कीवर्ड हो जा रहा है तो आप उसके पास्ट ईयर क्वेश्चंस देख लीजिए और इन्हीं एग्जैक्ट पास्ट ईयर क्वेश्चंस को लाइन बांट के अपने पर्टिकुलर पेपर में आप प्रैक्टिस करिए। काफ़ी यूनिडायमेंशनल क्वेश्चंस आते हैं cgpsc में, दो कॉन्सेप्ट को रिलेट करके नहीं पूछता है। तो आपने इंडिपेंडेंट अगर सिलेबस का कीवर्ड कर लिया है तो मुझे लगता है कि you can forward into directly into mains answer writing. जो लाइन मैं बता देता हूँ, दो मार्कर, चार मार्कर, आठ मार्कर, दस मार्कर और पंद्रह मार्कर है। तो इसमें सेवन लाइन्स होती हैं, इसमें चार लाइन होती है, सात लाइन होती है। आठ मार्क में आपको मिलेगा लगभग चौदह लाइन, दस में आपको मिलेगा लगभग पंद्रह से सोलह लाइन और पंद्रह मार्क में आपको मिलेगा सत्रह लाइन, सत्रह से उन्नीस लाइन। ठीक है, ये बेसिक डिवीजन होता है मार्क्स और लाइन का। आपके पास जो भी पेपर है, लूज पेपर, दस्ता पेपर बोलते हैं इसको हमारे एरिया में, जो लूज सिंगल शीट होती है, जो रूल्ड होती हैं, तो वहाँ पे आप कैलकुलेट कर लिए एक दो तीन चार, यहाँ पे दो मार्कर का क्वेश्चन लिख लीजिए, उसका आंसर करने की कोशिश करिए इन चार लाइन में। सिमिलरली फॉर फोर मार्क्स, यहाँ पे चार मार्क का क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करते हैं। यूजुअली एक मिथ रहता है लोगों को कि जो cgpsc की आंसर कॉपी होती है वो लैंडस्केप होती है और यहाँ से लेके यहाँ तक रहता है। नहीं, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे मार्जिन्स बनी होती हैं, यहाँ पे मार्जिन्स बनी होती हैं, यहाँ पे नंबर देते हैं आपको, यहाँ पे क्वेश्चन को कितने मार्क्स अलॉटेड हैं, वर्ड लिमिट, वो सब लिखा रहता है। एंड ये जो पर्टिकुलर विड्थ होती है वो आपकी ए फोर वाली ही विड्थ होती है, जिसकी इतनी होती है। ठीक है, तो ये जो पर्टिकुलर एरिया है इट इज़ सिमिलर टू आपके रेगुलर बुक। आपको मार्केट में जाके स्पेसिफिकली ये लैंडस्केप कॉपी लेने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत बड़ा मिथ रहा है कि लैंडस्केप में होती है छत्तीसगढ़ पीएससी कॉपी। नो, जो राइटिंग स्पेस होता है वो ए फोर ही होता है, आपको आपको वही करना है चीज़, वही रेगुलर कॉपी में आपकी आंसर राइटिंग हो जाएगी। You don't need to buy a landscape copy specifically for mains answer writing.
पावर ऑफ मॉक टेस्ट बताते हैं किस प्रकार से क्या चीज़ें होती हैं। जो मॉक टेस्ट होता है उससे आपका सिलेबस कवर हो जाता है, सिलेबस कवर करने के चक्कर में आपके नोट्स बन जाते हैं, आपका रिवीजन हो जाता है, आपकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस हो जाती है, आपका टाइम और स्पेस मैनेजमेंट अच्छा हो जाता है, साथ ही साथ आप एक कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट में आ जाते हैं और अगर कोई आपसे अच्छा है तो आप उससे सीखते हैं उसके आंसर से, ठीक है। और एक ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग जो होती है पर्टिकुलर एग्जामिनेशन की, कि ये क्वेश्चन तो टफ है, ये सबसे ही नहीं बनना है, ये क्वेश्चन ईजी है, हर किसी से बनना चाहिए था, मेरे से ब्लंडर हो गया, वो जो ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो मेरा यही मानना है कि मॉक टेस्ट का ये फ़ायदा होता है। और एक अगर एक मैनेजेबल, एफिशिएंट और एक सिंसियर मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाने वाली कोई इंस्टीट्यूट है तो वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए डेफिनेटली। Prelims का मॉक टेस्ट का उतना मुझे नहीं लगता है कि उतना रिलेवेंस है अब, लेकिन मेंस के मॉक टेस्ट तो डेफिनेटली हेल्प करते हैं। और मेक श्योर कि आप ऑफलाइन दें मेंस के जो मॉक्स हैं, और रियल टाइम प्रेशर में आपको परफॉर्म करने की आदत होनी चाहिए। मॉक टेस्ट की लिमिटेशन ये होते हैं, ये कभी भी एग्जैक्टली इमिटेट नहीं कर सकते हैं cgpsc को। अगर आपका मॉक टेस्ट में फर्स्ट रैंक आ रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप cgpsc में भी फर्स्ट रैंक लाने वाले हैं। लेकिन अगर आप मॉक टेस्ट में फर्स्ट नहीं आ रहे हैं और कोई आपसे बेहतर है उस पर्टिकुलर Test Series में, पूरे टेस्ट के दौरान, पूरे Test Series के दौरान पेपर वन से लेकर पेपर सेवन तक, तो बहुत चांसेस है he is going to be better than you in actual examination also. तो अगर आप मॉक टेस्ट में पहले आ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप cgpsc में पहले आ जाएंगे, बहुत ओवर कॉन्फिडेंट होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर कोई कंसिस्टेंटली आपको बीट कर रहा है किसी मॉक टेस्ट में, तो that is a, तो that is a matter of concern and मुझे लगता है कि आपको अपनी स्ट्रैटेजी इंप्रूव करनी चाहिए। उसके बाद ऐसा है कि जो मॉक टेस्ट के मॉडल आंसर होते हैं, they are not very nice, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है। हमेशा मॉडल आंसर से एक बहुत अच्छा आंसर एग्जिस्ट करता है जो उस Test Series में उस पर्टिकुलर topper ने लिखा होगा। तो you have to be very very observant and आपको हमेशा ऐसा Test Series चूज करनी है जहाँ पे topper का जो मॉक टेस्ट के पेपर्स हैं वो अवेलेबल करवाए आफ्टर एवरी Test Series, ताकि आप उससे सीख सकें चीज़ें। सिमिलरली मॉक टेस्ट का लिमिटेशन ये है कि आप कुछ भी कर लीजिए, you will never be prepared for the unknowns in cgpsc। अब सेक्शन 186 ऑफ सीआरपीसी जो है वो ज़रूरी नहीं है कि मॉक टेस्ट में एग्जैक्टली वही सेक्शन पूछेगा। तो ऐसे टाइम में आप कभी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि सब कुछ आपके मॉक टेस्ट से आएगा, क्योंकि ऐसा प्रेडिक्ट कर, कर पाना it's not possible. तो उतना हेविली रिलाई मत करिए मॉक टेस्ट पे। और मैं ये बोलूँगा कि हमेशा जो एक्चुअल पेपर्स आए हुए हैं cgpsc के, in mains and prelims, उसके, उसके बेसिस पे अपनी स्ट्रैटेजी बनाई है, ना ही एक पर्टिकुलर कोचिंग के मॉक टेस्ट पे। ठीक है, जो एक्चुअल पेपर cgpsc का पेपर, यही आपका बेस होगा आपके स्ट्रैटेजी डिराइव करने की। The art of copy paste, सब कुछ आप खुद से डिवाइस नहीं कर सकते हैं। अगर कोई बहुत अच्छा टॉपर है, उसने बहुत अच्छा कुछ आंसर लिखा हुआ है, उसने बहुत अच्छा कॉन्सेप्चुअल ग्राफ राफ डेटा रिपोर्ट कोट करी हुई है, तो कुल मिला के कुल मिला के सीख लीजिए। उस पर्टिकुलर आंसर के लिए तो एटलीस्ट सीख लीजिए, अपने नोट्स में आप इंक्लूड कर लीजिए इन्हीं सब चीज़ों को। और जितना भी अच्छा अप्रोच है आप माइन्यूटली ऑब्जर्व करिए। जो टॉपर की आंसर कॉपी है वो यहाँ पे रखिए, जो ऑनलाइन अगर आपको अवेलेबल करवाएगा आपका पर्टिकुलर मॉक टेस्ट ऑर्गेनाइजर, और अपनी कॉपी रखिए और क्वेश्चन वाइज आप उसको कंपेयर करिए कि इसने क्वेश्चन वन में ऐसा क्या एक्स्ट्रा किया, आपने क्या अच्छा किया, तो इसको दोनों के बीच में कंपैरिजन करते रहिए और इम्प्रूव करते जाइए। मेरी जो एडवाइस है बिगनर को वो यही है कि जो बिगनर होता है बहुत ज़्यादा prelims पे फोकस्ड होता है, ये मत करिए। डे वन से ही आप मेंस की प्रिपरेशन करिए और मेंस के सिलेबस को मास्टर करने की कोशिश करिए। एक बार आपका मेंस तैयार है ना, तो prelims के साथ थोड़ा सा करंट अफेयर और एक माइंडसेट बनाएंगे ना, तो आपका prelims भी निकल जाना है। Mains is the mother of all examinations, इसको याद रखिए और मेंस अपने पूरी जो प्रिपरेशन है वो फोकस करिए। अवॉइड द विशियस साइकिल, सीधी सी बात है, फरवरी में prelims हुआ, जून में मेंस हुआ, अक्टूबर में इंटरव्यू कॉल आया, जनवरी फरवरी तक रिजल्ट आया। ठीक है, किसी भी एग्जामिनेशन के मोड में अगर आप फेल हो रहे हैं, वापस prelims की तैयारी नहीं करनी है, मेंस की तैयारी करनी है। फरवरी में prelims फेल हो गए तो अगले फरवरी prelims तक आपको सिर्फ prelims नहीं पढ़ना है, आपको पूरा मेंस पढ़ना है जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता। ठीक है, फरवरी में prelims क्वालिफाई हो जाता है, जून में मेंस क्वालिफाई नहीं होता है, या फिर आपको लगता है अच्छा नहीं गया है, तो फिर से prelims नहीं पढ़ना है, आपको यहाँ से फिर से मेंस पढ़ना है दिसंबर तक। अक्टूबर में इंटरव्यू कॉल आता है और आपको लगता है कि कहीं ना कहीं मेरे से गलती हो गई है या फिर मेरा अच्छा पेपर नहीं बनने वाला है, और जनवरी तक रिजल्ट आ जाता है, तो जनवरी में तो आपको मजबूरी है कि आपको prelims पढ़ना ही पड़ेगा, लेकिन मेक श्योर फरवरी के prelims आपका जाने के बाद आपके स्कोर अच्छे आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, आपको मेंस ही पढ़ना है आपके एक्चुअल जून तक। और अगर आपका prelims क्वालिफाई नहीं होता है तो इस मेंस के साइकिल को फिर से दिसंबर तक ले जाइए। ठीक है, आप किसी भी स्टेज पे हो, मेरा पर्सनल यही रिकमेंडेशन है कि आपको जब तक आपका नया एडवर्टाइजमेंट नहीं आता है या दिसंबर नहीं आता है, और इसके पहले का जितना टाइम है पूरा आपको मेंस एग्जामिनेशन में निकालना चाहिए। या तो आप सिलेबस कवर करिए, या तो आप नोट्स प्रिपेयर करिए, या तो आप मॉक टेस्ट देते रहिए, कुछ भी करके अपने आप को बांधिए एक पर्टिकुलर मेंस के टारगेट में। और उसके बाद दिसंबर में अगर आपका मेंस प्रिपेयर्ड है तो ये बहुत ईजी हो जाता है आपके लिए फरवरी में Prelims क्रैक करना, और जून में जो एक्चुअल मेंस होता है उसमें भी आप आउट परफॉर्म करेंगे सबको। तो ये थी मेरी ओवरऑल मेंस की स्ट्रैटेजी। आई होप बहुत सारे जो डिटेल्स हैं जिसमें आपको कंफ्यूजन रहा होगा वो मैंने एड्रेस कर दिया इस पर्टिकुलर लेक्चर में। आई होप इससे काफ़ी ज़्यादा मदद हो आपकी और आप अपना जो ओरिएंटेशन है cgpsc की स्ट्रैटेजी है वो मेंस पे ज़्यादा फोकस होते हुए बनाइए। All the best, keep working hard and thank you for watching my video.